Hi guys welcome back to the channel आज है 26 जून 2024 और कल यानी कि 27 जून 2024 से मैं एक नई सीरीज़ शुरू कर रहा हूँ जो है Singapore Series जिसमें मम्मी पापा मैं प्रियंका और कान्हा हम पाँचों ट्रैवल कर रहे हैं Singapore for next six days तो एक थोड़ा स्पेशल ट्रिप भी है क्योंकि मेरे पेरेंट्स की ये thirty fifth wedding anniversary है तो उसको सेलिब्रेट करने का भी एक मौका है और एक नई ट्रैवल सीरीज़ जो है फैमिली के साथ कि क्या चैलेंजेस आते हैं, आप कैसे ट्रैवल करते हो सिक्स मंथ बेबी के साथ, वो सब हम आपको दिखाना चाहते हैं। तो इस ट्रैवल सीरीज़ के अंदर हम कवर करेंगे बहुत सारे डेस्टिनेशन Singapore के अंदर प्लस जो भी हम वहाँ खाएँगे या जिस टाइप का भी फ़ूड मिलता है वो सब आपको दिखाने की कोशिश करेंगे और उसमें क्या चैलेंजेस आते हैं, क्या अवेलेबिलिटी है उनकी, क्या प्राइसिंग या अफोर्डेबिलिटी क्या सब कुछ आपको दिखाने की कोशिश करेंगे। जो आइटेनरी है हमारी आइटेनरी कुछ इस तरीके से प्रिपेयर्ड है जिसमें हम कवर करेंगे Gardens by the Bay Marina Bay Cloud Forest और एक है हमारा super observatory Sentosa Island Universal Studios और उसमें दो तीन चीज़ें और भी हैं जो हम कवर करना चाहते हैं तो अगर कवर कर पाए तो डेफिनेटली आपको दिखाएँगे जिसमें है फ्लायर जो कि सिर्फ़ दुनिया में तीन जगह एक है Singapore लंदन आए और लॉस एंजलिस इसके अलावा वहाँ पे तीन और चीज़ें हैं जो मैं चाहता हूँ कवर करना, वो है लिटिल इंडिया जो मेरा स्टे जो है वो लिटिल इंडिया के बिल्कुल पास है जस्ट टू मेक श्योर कि आ, मेरे पेरेंट्स को थोड़ा कम चलना पड़े क्योंकि एमआरटी और लिटिल इंडिया पास में होने का फ़ायदा ये है कि आपको इंडियन फ़ूड की अवेलेबिलिटी थोड़ी बढ़ जाती है। और लिटिल इंडिया में मेजोरिटी जो वहाँ पे रहते हैं जितना मुझे पता है अभी रिसर्च के हिसाब से वो है तमिलियंस। सो तमिल कम्युनिटी बहुत पॉपुलर है वहाँ पे लिटिल इंडिया में तो लिटिल इंडिया में तो साउथ इंडियन डेफिनेटली आपको फ़ूड मिलेगा ही मिलेगा। उसके अलावा जो बाकी दो चीज़ें हैं वो एक बुगीज जहाँ पे एक शॉपिंग एरिया है। तो बुगीज का एमआरटी बहुत आ, मतलब I don't know कितना है लिटिल इंडिया से एमआरटी से कितना but I have to check on the Grab या फिर एमआरटी की जो ऐप है उससे देखेंगे। और प्लस उसके अलावा मेरे को जाना है लिटिल चाइना नहीं China town it's China town तो चाइना टाउन में सारी चीज़ें चाइनीज़ है ऑल वहाँ पे वेजिटेरियन फ़ूड नहीं मिलता जितना मुझे पता है but I have to see कि वो थोड़ा चाइना का थोड़ा ओवरलुक दे रखा है वहाँ पे। इसके अलावा जो वहाँ पे अगर बेसिक इन्फॉर्मेशन मैं देना चाहूँ, जो टैक्सी ऐप चलती है वो एक ग्रैब टैक्सी ऐप चलती है। और जैसे यहाँ पे हमारी दिल्ली मेट्रो मुंबई मेट्रो है, वहाँ पे एमआरटी की ऐप चलती है एमआरटी जिसको मेट्रो बोलते हैं। ये वाला जो सीरीज़ है वो पर्टिकुलरली हमारा सिर्फ़ ट्रैवल के अलावा हम आपको ये भी दिखाएँगे इसमें कि क्या चैलेंजेस आप फेस करते हो जब एज अ फैमिली आप इंटरनेशनली ट्रैवल कर रहे हो। प्लस इवन अगर आपके साथ आपके पेरेंट्स ट्रैवल करें तो क्या चैलेंजेस आएँगे, क्या नहीं आएँगे। इंक्लूडिंग इवन अगर आपका एक सिक्स मंथ्स का इन्फेंट बेबी है तो उसके साथ क्या क्या चीज़ें होती हैं। फॉर एग्जांपल जैसे सिक्स मंथ्स की बेबी के हिसाब से हमने पैक अकॉर्डिंगली करा है कि अगर वहाँ पे जो टेम्परेचर है रेनी हो जाती है, क्योंकि Singapore का जो मौसम है बड़ा अनसर्टेन है तो फॉर नेक्स्ट सिक्स डेज़ कभी भी रेन हो जाती है या कभी भी क्लाउडी हो जाएगा, कभी भी वो सनी हो जाएगा तो पैक करे हैं, उसके सारे हमने मेडिसिन पैक करे हैं, उसके सारे हमने जो भी वो यूज़ करता है डेली में टॉयज़ वगैरह वो सब पैक करे हैं। उसके लिए एक हमने बैसिनेट के अलावा जो एयरलाइंस में बुक करा है, उसके अलावा हमने उसके लिए प्रैम ली है कि जो ट्रैवल फ्रेंडली हो, हम कैबिन में लेके जा सके तो कैबिन फ्रेंडली प्रैम है ताकि हम उसको कैबिन में और एयरपोर्ट पे भी आराम से निकल लटका पड़े। कैरिंग बैग तो है ये बेबी का जो हमारे पास है। इसके अलावा जो हम ट्रैवल कर रहे हैं, हम एयर इंडिया से फ़्लाइट से ट्रैवल कर रहे हैं तो हमारी फ़्लाइट है कल रात को दस पचपन की और हमारे को वो next day that is twenty eighth of June को Singapore में सेवन ए एम लैंड कर देगी। तो आगे की जर्नी आपको दिखाते हैं, जब तक कि आप ये चीज़ें देखिए हम आगे कवर करेंगे। ये पूरी सीरीज़ जो होगी हमारे एक एपिसोड फॉर्म में होगी तो छह दिन के मिनिमम सिक्स एपिसोड्स होंगे। So for more such episodes and if you are liking it please like share and comment और stay tuned for the more episodes. Thank you so much for watching. See you in the next vlog.